हेलो एवरीवन, हम फिर से आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। और इस वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे solve by trial and error method. Trial and error method से किसी भी क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो यहाँ आपके सामने देखिए कि एक इक्वेशन लिखा हुआ है five x plus three is equal to eighteen. अब इसमें क्या करना है, इसमें देखिए ये वाला पार्ट एल एच एस कहलाता है और ये वाला पार्ट आर एच एस कहलाता है, आपको ये पता है। एल एच एस में एक्स की वैल्यू ऐसी कुछ रखनी है कि वो आर एच एस के इक्वल हो जाए। तो अब हमें नहीं पता एक्स की वैल्यू कितनी रखें कि वो आर एच एस के इक्वल हो जाए। लेट्स सी, तो इसको ट्रायल एंड एरर मेथड कहते हैं, ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग एक्स की वैल्यू रखते, रखते हैं, let x is equal to one. जब एक्स की वैल्यू हमने वन रखा तो यहाँ पे फाइव था, फाइव और ब्रैकेट में आ गया वन, क्योंकि यहाँ पे वन रखा वैल्यू, और प्लस थ्री आ गया इज इक्वल टू इधर है एटीन, या फिर एल एच एस ही लेकर चलते हैं। हम्म, और इसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो फाइव वन जा मल्टीप्लाई है ना, फाइव वन जा फाइव और प्लस थ्री, तो फाइव प्लस थ्री कितना होता है, एट होता है, जो कि आर एच एस के इक्वल नहीं है। क्या ये वो एटीन के इक्वल आया? नहीं आया ना, आर एच एस नहीं है, तो ये हमारा वैल्यू नहीं है, एक्स की वैल्यू वन नहीं है, मतलब सॉल्यूशन नहीं है। Let x is equal to two रखते हैं, तो यही जो ब्लैक कलर में क्वेश्चन लिखा है इसी पे एक्स की वैल्यू टू रखते हैं। तो फाइव ब्रैकेट में यहाँ पे एक्स की यहाँ पर टू रख दिया, प्लस थ्री, अब इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, फाइव टू जा टेन, टेन प्लस थ्री कितना होता है, टेन प्लस थ्री होता है थर्टीन। क्या ये थर्टीन आर एच एस के इक्वल आया? नहीं आया। आर एच एस कितना लाना है हमें, एटीन, लेकिन हमारा एक बार एट आया, एक बार थर्टीन आया, अभी नहीं हुआ। फिर हम लोग क्या रखते हैं, let x is equal to three रखते हैं। तो x is equal to three है तो फाइव और थ्री हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, और फिफ्टीन प्लस थ्री कितना होता है, एटीन। और ये देखिए आ गया हमारा आर एच एस। तो जब तक कि इक्वल नहीं आ जाता तब तक हमें सॉल्व करना होता है, और जब सॉल्व हो जाता है बस वहीं रुक जाते हैं। तो एक्स की वैल्यू थ्री रखनी पड़ी तब जाके ये क्वेश्चन दोनों तरफ इक्वल हुआ, L H S R H S के इक्वल हुआ। कब हुआ? जब एक्स की वैल्यू थ्री रखनी पड़ी। तो इससे ये पता चलता है, so x x equal to three, x equal to three is a solution, is a solution of equation. तो मतलब ये जो इक्वेशन लिखा हुआ है उसका ये सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन का मतलब कि x की वैल्यू अगर हम लोग थ्री रखेंगे तभी दोनों तरफ इक्वल आएगा। तो ये होता है ट्रायल एंड एरर मेथड। एक और देख लेते हैं इसी का, अच्छा था। मान लीजिए यहाँ पे हमने लिखा फोर एक्स और plus two, four x plus two is equal to fourteen, ये लिखा हुआ है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें फिर से वही करना है कि ट्रायल एंड एरर मेथड से ये देखना है कि x की वैल्यू क्या रखी जाए कि इसको पूरा सॉल्व करने पर ये आर एच एस के इक्वल हो जाए, because this is L H S and this is your R H S. Now we are putting some values of x in left hand side.
सबसे पहले क्या रखते हैं, let x is equal to one, x is equal to one रखा तो यहाँ क्या हो जाएगा, फोर वन और प्लस टू, तो फोर वन जा फोर और ये टू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। फोर वन जा फोर और प्लस में टू डायरेक्ट कर रहे हैं थोड़ा सा, फोर वन जा फोर और प्लस टू करेंगे सिक्स आएगा। तो क्या ये हमारे आर एच एस के इक्वल है? नो, नो चांस। चलो अच्छा, फिर एरर हो गया, मतलब हमारा गलत हो गया, नहीं है। और क्या लेट ट्राई, फिर से ट्राई करते हैं, एक्स की वैल्यू क्या रखते हैं, टू रखते हैं, तो फोर और टू आ गया ब्रैकेट में, plus two is equal to, solve करिए, फोर टू जा एट और एट में टू प्लस करिए टेन, तो क्या ये टेन हमारा आर एच एस है? नो, नो चांस। चलिए अब हम लोग रखते हैं let x is equal to three, तो फोर आ गया यहाँ पे थ्री और उसके बाद प्लस टू आ गया। वही क्वेश्चन में बार बार वैल्यू रखनी होती है, एक बार एक्स की वैल्यू वन रखिए, फिर टू रखिए, फिर थ्री रखिए, जब तक सॉल्व ना हो जाए। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में टू प्लस करिए फोर्टीन, ये देखिए आ गया ना हमारा आर एच एस। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फिर से वही एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। तो हम लोग बोलेंगे so x is equal to three is a solution, ये हमारा सॉल्यूशन है। तो इसी को हम लोग ट्रायल एंड एरर मेथड बोलते हैं। तो I hope आपको ट्रायल एंड एरर मेथड तो समझ में आ ही गया होगा। चलिए अब देखते हैं एक नेट नेक्स्ट टॉपिक। तो अब हमारा जो नया टॉपिक है वो क्या लिखा हुआ है, write the step you will use to separate the variable and solve the equation. हमारा नया टॉपिक ये है कि हमें स्टेप वाइज करना है सारा काम, और स्टेप वाइज करते करते उसको सेपरेट करना है और इक्वेशन को सॉल्व करना है। मतलब यहाँ पे सिंपली ये कहा जा रहा है कि जो वेरिएबल होगा, जैसे ए बी सी डी से लेकर जेड तक कोई भी वेरिएबल होगा, उसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, लेकिन स्टेप वाइज फाइंड आउट करनी है। तो इतना तो समझ में आ गया करना क्या है कि हमें इसमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है, किसकी, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब देखिए यहाँ पे आ, कैसे फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे एल एच एस में देखिए एक्स के साथ कौन है, एक्स के, एक्स के साथ जो भी कुछ है उसको हमें वहाँ से हटाना है। तो वहाँ से हटाने के लिए जो भी कुछ होगा उसका जस्ट एक टू कॉपी हम लोग लेंगे, और अगर वो साइन माइनस में है तो प्लस में लेंगे। जैसे माइनस टू है तो यहाँ पे हमें एक चीज़ ऐड करना होगा, वो होगा प्लस टू। क्यों सर ऐड क्यों करेंगे, तभी तो ये कटेगा, तभी तो हटेगा। देखिए अब ये बातों से थोड़ा कम समझ में आएगा, लगाते हैं। यहाँ पे लिखेंगे एडिंग। अब देखिए x के साथ कौन है, x के साथ माइनस का टू है, तो हमें x के साथ माइनस के टू को हटाना है यहाँ से, x को एकदम अकेला करना है। तो x को अकेला करने के लिए माइनस टू को हटाना है, तो माइनस टू को कैसे हटाया जा सकता है, इसे उठा के हटा दें, ऐसे थोड़ी हटेगा। तो <laughs> एडिंग करेंगे, इसमें adding plus two, adding two या फिर adding on on both side, जो काम करेंगे वो दोनों साइड करेंगे। बोथ साइड मतलब एल एच एस में भी करेंगे और आर एच एस में करेंगे। मतलब जिस चीज़ को हटाना है उसका अपोजिट लो और उसकी साइन जो भी है उसका डिफरेंट साइन यहाँ पे लेना है। जैसे माइनस था तो ऐड करेंगे, अगर ऐड होता तो सब्ट्रैक्ट करते। तो यहाँ लिखा है एक्स माइनस टू लिखा हुआ है, पहले से एक्स माइनस टू लिखा है, अब इसमें क्या करेंगे, प्लस टू ऐड कर देंगे, और इधर क्या लिखा हुआ था ज़ीरो, इसमें भी ऐड कर देंगे, जैसे वैल्यू ना चेंज हो जाए। इसीलिए एल जो काम एल एच एस में करेंगे वही काम हम लोग आर एच एस में भी करेंगे, तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद क्या करेंगे, आपको पता है कि माइनस प्लस माइनस होता है, ये पूरा कट जाएगा, क्या बचेगा एक्स, और इक्वल टू इधर जीरो में टू प्लस करेंगे तो टू आ जाएगा, तो आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई। तो इस तरीके से सॉल्व हो जाता है। देखिए एक और देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है x plus three is equal to zero, ये लिखा हुआ है। तो हमें फिर से वही चीज़ है कि x को अकेला करना है, तो x के साथ जो भी कुछ है उसको वहाँ से हटाना है। तो जो भी कुछ है उसको कैसे हटाओगे, पहले उसका टू कॉपी लो और वो प्लस में है तो वो वाला माइनस में लेना है, तो सब्ट्रैक्ट करना है ना, तो सब्ट्रैक्ट क्या सब्ट्रैक्ट करना है, थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे क्योंकि यहाँ ये प्लस में है तो माइनस में लेंगे तभी तो ये जीरो बनेगा। Subtract three on both side, दोनों साइड हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो काम करेंगे दोनों साइड करेंगे। यहाँ x plus three पहले से लिखा था, हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे थ्री, और यहाँ पे क्या है जीरो, यहाँ पे भी सब्ट्रैक्ट कर देंगे थ्री, तो थ्री में से थ्री जाएगा, यहाँ जीरो हो जाएगा, और उधर क्या आएगा जीरो की कोई वैल्यू नहीं, माइनस थ्री, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस थ्री आ गई। और इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है, कोई शॉर्टकट नहीं यूज़ करना है। और उसके बाद सी, अब सी लिखा हुआ है x, x minus two is equal to four, ये लिखा हुआ है। तो फिर वही चीज़ है, x को अकेला करना है बस और कुछ नहीं करना है, x को अकेला करना है। तो x के साथ कौन है, माइनस टू, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे टू लेंगे और उसको ऐड करेंगे, adding two on both side, दोनों साइड हम लोग ऐड करने का काम करेंगे। तो यहाँ पे x minus two लिखा था और हम लोग यहाँ पे प्लस टू लगा देंगे, जस्ट अपोजिट करेंगे, और यहाँ जो लिखा था वैसे लिखा रहने देंगे। यहाँ गया, और हाँ यहाँ पे भी तो ऐड करना है, दोनों तरफ जो काम करेंगे वो दोनों तरफ करेंगे। तो यहाँ तो ज़ीरो आ गया, और यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सिक्स। तो बस ये चीज़ ध्यान रखना है, जो काम करेंगे दोनों करेंगे, और हमें x के साथ हटाना है तो जो भी कुछ है उसका जस्ट अपोजिट लेंगे, अपोजिट साइन के साथ। तो ये आ गया होगा, एक इसका पार्ट दे रहे हैं, इसको आप करिएगा। लिखा हुआ है x plus three is equal to five, इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकालिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अब ई देख लेते हैं, थोड़ा सा पैटर्न अब चेंज है। यहाँ पे लिखा हुआ है three x is equal to forty two लिखा है। अब देखिए यहाँ पे x के साथ जो भी कुछ नंबर है वो मल्टीप्लाई में है। अभी तक प्लस माइनस में था, प्लस में था तो माइनस लेते थे, माइनस में रहता था तो प्लस में लेते थे। लेकिन अब इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है, तो जब भी मल्टीप्लाई रहेगा तो हम डिवीज़न में लेंगे, और अगर डिवीज़न में होगा तो मल्टीप्लिकेशन में लेंगे, बस इतनी सी बात है। तो यहाँ देखिए थ्री मल्टीप्लाई में है ना, हमें यहाँ से हटाना है तो अपॉन में थ्री लगा देंगे तो कट जाएगा, दोनों कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा। वैसे ही है, क्या लिखेंगे, डिवाइड Divide by two from both side, दोनों साइड से जो काम करेंगे दोनों साइड करेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना है, एक ही साइड नहीं करेंगे नहीं तो वैल्यू चेंज हो जाएगी। Divide two from both side, तो यहाँ पे थ्री एक्स था, ओ सॉरी डिवाइड बाई थ्री, तो यहाँ पे थ्री एक्स था तो अपॉन में थ्री लगा दिया, इज इक्वल टू यहाँ फोर्टी टू था, यहाँ पे भी अपॉन में थ्री लगा दिया, ध्यान रखिएगा। थ्री से थ्री कट हो गया, यहाँ पे एक्स और यहाँ पे कट करिए तो थ्री वन जा थ्री और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टीन आ गई। तो अगर मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में लीजिए। और उसके बाद देख लेते हैं एफ पार्ट है eight y is equal to thirty six. अब यहाँ पे देखिए जो वेरिएबल है y, उसके साथ एट चिपका हुआ है, एट को यहाँ से हटाना है तो क्या करेंगे, अपॉन में एट लगाएंगे तभी तो कटेगा, तो डिवाइड करना है, तो किससे डिवाइड करना है, डिवाइड बाई एट। क्या एक ही साइड करना है, नहीं, फ्रॉम बोथ साइड या फिर to to both side, both side. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट वाई अपॉन में एट आ गया और यहाँ आ जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन एट आ जाएगा, दोनों तरफ करेंगे डिवाइड तो एट से एट कट गया और यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे दोनों को किसकी टेबल में आते हैं, फोर की, फोर टू जा एट और ये कितना आ जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो y की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन टू। और देख लेते हैं इसका, अब यहाँ पे लिखा हुआ है जी पार्ट है x upon seven is equal to four. अब देखिए इसमें और पैटर्न चेंज हो गया, इसमें जो x के साथ जो भी कुछ चिपका हुआ है वो डिवाइड में है। अभी तक हमने प्लस वाला देख लिया, प्लस था तो माइनस लेते थे, मल्टीप्लाई वाला देख लिया, मल्टीप्लाई रहता था तो डिवाइड ले लेते थे। अब यहाँ पे डिवीज़न वाला है तो डिवीज़न वाला है तो हम लोग क्या लेंगे, मल्टीप्लाई में लेंगे। तो यहाँ पे x अपॉन सेवन है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन से, टू बोथ साइड, दोनों साइड हम लोग सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। ध्यान रखिएगा डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, वही नंबर लेना है बस, अब साइन चेंज हो जाएगी। तो x अपॉन सेवन था, यहाँ मल्टीप्लाई करना है सेवन से, और उधर भी ध्यान रखिए दोनों साइड करना है सेवन से मल्टीप्लाई, नहीं वैल्यू चेंज हो जाएगी। कट गया, x equal to twenty eight आपकी वैल्यू आ गई। कितना सिंपल है। और उसके बाद एच पार्ट देख लेते हैं, इसमें लिखा हुआ है ये वाला थोड़ा सा देखिए, टेन एक्स और प्लस का ten is equal to hundred. तो अब इसमें देखिए, इसमें थोड़ा सा बड़ा हो गया कि इसमें मल्टीप्लाई में भी है और प्लस में भी है। एक्स के साथ लेफ्ट हैंड साइड में कौन कौन चिपका हुआ है, टेन भी चिपका हुआ है और ये वाला टेन भी चिपका है। तो ये वाला टेन प्लस में चिपका हुआ है और ये वाला टेन मल्टीप्लाई में चिपका है। तो पहले जो दूर है, जैसे मल्टीप्लाई वाला बाद में करेंगे, पहले जो प्लस में चिपका है उसको हटाइए। तो देखिए x के साथ टेन प्लस में है तो हमें कौन सा नंबर लेना होगा, हमें इसको हटाने के लिए माइनस टेन लेना होगा। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो सब्ट्रैक्ट Ten from both side, ध्यान रखिएगा इसमें दोनों आ गए, दोनों कॉम्प्लेक्स आ गए हैं, तो दोनों साइड से सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे टेन एक्स, पहले जो इक्वेशन है पूरा पूरा लिख लिया, अब हम लोग क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे और उधर भी सब्ट्रैक्ट करने का काम हमें करना है, दोनों तरफ करना है। तो यहाँ पे टेन एक्स तो टेन एक्स ही रहने वाला है और ये टेन से टेन तो कट गया, इक्वल टू यहाँ कितना आ गया, यहाँ आ गया नाइन्टी। ठीक है, चलो अभी हमें x की वैल्यू नहीं मिली क्योंकि x अभी अकेला नहीं है, x के साथ कौन है, x के साथ टेन है, तो मल्टीप्लाई में है, तो अब किसमें लेंगे, डिवाइड में। तो अभी तक सिर्फ एक ही बार हम लोग को करना पड़ा था, अब दो दो, दो बार करेंगे, divide ten to both side, दोनों साइड हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तभी तो कटेगा। तो यहाँ टेन एक्स था तो अपॉन में क्या लगा दिया, टेन लगा दिया, और यहाँ पे क्या था नाइन्टी, तो यहाँ पे भी अपॉन में टेन लगा दिया, तो ये तो पूरा कट गया और ये जीरो से जीरो कट गया, तो x की वैल्यू क्या आ गई, नाइन आ गई। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और एक और देख लेते हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है nine P upon seven, nine P upon seven is equal to twenty seven, ये लिखा हुआ है। अब इसको सॉल्व करना है, तो इसमें जैसे ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें ये पता होना चाहिए कि जो भी वेरिएबल है उसको अकेला करना है। तो अकेला करने के लिए क्या करें, अब देखिए इसके साथ नाइन भी चिपका हुआ है और इसके साथ सेवन भी चिपका हुआ है, नाइन मल्टीप्लाई में चिपका है और पी सेवन डिवाइड में चिपका हुआ है। तो पहले डिवाइड वाले को हटाते हैं यहाँ पे, तो P के साथ सेवन डिवाइड में है तो कैसे हटेगा ये सोचिए। तो अगर ऊपर सेवन को मल्टीप्लाई कर दें तो कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, तो बस यही ध्यान रखना है। सेवन यहाँ डिवाइड में है तो हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड, किससे करेंगे, सेवन से करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे। डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड, उसी नंबर से करना है बस। अब साइन अपोजिट रहेगी, तो क्या करेंगे हम multiply, multiply seven to both side, दोनों साइड हम लोग सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो लिखा है सेम टू सेम हूबहू पहले वो लिख देंगे और उसके बाद मल्टीप्लाई करा देंगे सेवन से, और इधर भी मल्टीप्लाई करा देंगे। ये चीज़ ध्यान रखना है, दोनों साइड करना है। सेवन से सेवन कट गया, बचा क्या nine P is equal to seven seven जा फोर्टी नाइन और सेवन सेवन टू जा फोर्टीन और एट्टीन, वन एट्टी नाइन आ गया। अभी पी की वैल्यू नहीं आई है, तो पी की वैल्यू लाने के लिए पी के साथ नाइन चिपका हुआ है, वो भी मल्टीप्लाई में चिपका है, तो अब हमें डिवाइड में नाइन लगाना पड़ेगा। तो divide by nine to both side, दोनों साइड हम लोग नाइन से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे नाइन पी अपॉन नाइन आ गया और यहाँ पे आ गया वन एट्टी नाइन अपॉन में नाइन, तो नाइन से नाइन कट गया और ये देखिए कट जाएगा नाइन टू जा एट्टीन, नाइन वन जा नाइन, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी वन आ गई। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अगर क्लियर हो गई हैं तो यहाँ पे हम कुछ होमवर्क दे रहे हैं, उसको आप लगाइए, सॉल्व करिए और आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए, जिससे पता तो चले कि आप लोग को आया। Two x two Q plus sixteen is equal to zero, और उसके बाद है six x plus eight is equal to fifty six और एल पार्ट है five x minus five x minus two is equal to twenty eight, ये हो गया। और उसके बाद एम ले लेते हैं यहाँ पे three x, three x upon two, three x upon two is equal to eighteen. तो आपको इनको पूरा सॉल्व करना है और एक, एक होमवर्क पहले भी दिया है, उसको सब सॉल्व करके इसको लिखिए। तो I hope आपको ये आज का वीडियो समझ में आया होगा, ट्रायल एंड एरर मेथड क्या होता है, कैसे उसको सेपरेट करते हैं वेरिएबल को, कैसे सॉल्व करते हैं। बस ध्यान रखिएगा, अगर वहाँ प्लस में चिपका है तो आप लोग, आपको वही नंबर से करना है लेकिन माइनस में, वही नंबर उसमें लगाना है लेकिन माइनस में। मल्टीप्लाई में चिपका है तो डिवाइड में लगाइए, डिवाइड में चिपका है तो मल्टीप्लाई में लगाइए, माइनस में चिपका है तो प्लस में लगाइए, तभी तो हटेगा। और सेम नंबर से करना है क्योंकि हमें इसको जीरो बनाना है। तो I hope आपको बा-, सारी बातें समझ में आई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।